अब हम करेंगे Question no. 34। इसमें हमें कहा है two rectangular sheets of dimensions 45 centimetre by 155 centimetre are folded to make hollow right circular cylindrical pipe such that there is exactly 1 centimeter of overlap when sticking the end of the sheet. इसमें ध्यान दो बच्चा, हमें टू शीट्स दी हैं, ठीक है, शीट 1 और शीट 2, और उनकी डायमेंशंस 45 सेंटीमीटर बाय 155 सेंटीमीटर है, यानी कि लेंथ 45 और ब्रेथ कह लो या विड्थ कह लो वो 155 सेंटीमीटर है। ओके, दोनों की डायमेंशन सेम है, तो इसका मतलब दोनों शीट्स क्या हैं बच्चा, आइडेंटिकल हैं, एक जैसी हैं। ओके, और जब हमने इनको फोल्ड करा तो 1 सेंटीमीटर ऑफ ओवरलैप आया, 1 सेंटीमीटर जो है लेंथ जो है ना बच्चा ओवरलैप में चली गई जब हमने इनके एंड्स को स्टिक करा। ये कैसे करा अभी हम सब मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा, पहले हम क्वेश्चन को पूरा रीड कर लेते हैं बच्चा। आगे लिखा है sheet 1 is folded along its length, sheet 1 को लेंथ के अलोंग फोल्ड किया है, लेंथ यानी कि 45 सेंटीमीटर के along, while sheet 2 is folded along its width, और शीट 2 को विड्थ के अलोंग किया है यानी कि 155 सेंटीमीटर के अलोंग। कैसे किया अभी मैं आपको करके बताऊंगा, अभी बच्चा फिगर ड्रॉ करके बताऊंगा कि कैसे फोल्ड किया है। और हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है difference in the curve surface area of two cylinder, दोनों सिलेंडर के कर्व सरफेस एरिया का डिफरेंस, डिफरेंस मींस दोनों का सीएसए निकालना है और उनको माइनस कर देना है। Second, find the ratio of volume of two cylinder, और दोनों की वॉल्यूम का, दोनों सिलेंडर जो बनेंगे सिलेंड्रिकल पाइप बनेंगे उनकी वॉल्यूम का रेशियो। ठीक है, तो ध्यान से समझना बच्चा। अब देखो बच्चा, शीट 1 को हमने अलोंग लेंथ, अ, फोल्ड किया है, लेंथ क्या है इसकी 45 सेंटीमीटर। अब बच्चा जब हम इसको 45 सेंटीमीटर के अलोंग फोल्ड करेंगे तो किस तरह से फोल्ड होगा, देखो एरो से पता चल रहा है ऐसे, तो ऐसे फोल्ड हो जाएगा। और जो ये 45 सेंटीमीटर वाली जो स्ट्रेट लाइन थी वो किस में कन्वर्ट हो गई, सर्कल में। और ऐसे इस साइड में भी जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो इस तरह से फोल्ड हो जाएगी। तो ये दोनों 45 सेंटीमीटर इसके सर्कल की बाउंड्रीज बन गई, यानी कि सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल हो गया। और बीच में हमें एक सिलेंडर मिल गया, देखो ये सिलेंडर मिल गया। अब इस सिलेंडर का जो सर्कमफ्रेंस है वो क्या रहेगा, अगर बच्चा ओवरलैपिंग ना दी होती तो 45 सेंटीमीटर सर्कमफ्रेंस होता, लेकिन क्योंकि ओवरलैपिंग दी हुई है तो सर्कमफ्रेंस हमारा 1 सेंटीमीटर, जितनी भी ओवरलैपिंग जो दी है, जैसे कि इधर 1 सेंटीमीटर दी है वो कम हो जाएगी। अब बच्चा सर्कमफ्रेंस ऑफ फर्स्ट सिलेंडर क्या होगी, 45 माइनस जो ओवरलैपिंग में चला गया यानी कि 44 सेंटीमीटर, तो सर्कमफ्रेंस 1। ओके, और अब height of the first cylinder क्या रहेगी, अब देखो बच्चा हाइट कहां से कहां तक होती है, यहां से लेके यहां तक, और ये किसके बराबर आ रही है, 155 सेंटीमीटर के। तो हाइट 1 हमारी 155 सेंटीमीटर हो जाएगी। अब सर्कमफ्रेंस ऑफ सेकंड सर्कल, देखो बच्चा सर्कमफ्रेंस ऑफ सेकंड सर्कल क्या रहेगा, अगेन इसको ऐसे रिवॉल्व किया है हमने, तो जो ये 155 सेंटीमीटर है वो सर्कमफ्रेंस के अलोंग चली जाएगी, ठीक है। तो यानी कि सर्कमफ्रेंस ऑफ सेकंड सर्कल होगा 155, लेकिन अगेन इधर भी 1 सेंटीमीटर बच्चा किसमें चला गया, ओवरलैपिंग में, तो 1 सेंटीमीटर जो लेंथ है ओवरलैपिंग में चलेगी तो उतनी लेंथ सर्कमफ्रेंस से कम हो जाएगी। तो यानी कि C two circumference of second cylinder होगा 155 माइनस 1, 154 सेंटीमीटर। और अब इसकी हाइट क्या रहेगी, हाइट मैंने बताया यहाँ से यहाँ तक होती है, और ये किसके इक्वल होगी हाइट, 45 सेंटीमीटर की। सो एच टू हमारा 45 सेंटीमीटर हो गया। अब पहले हम फर्स्ट पार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने डिफरेंस ऑफ सी एस ए निकालना है, यानी कि सी एस ए का फॉर्मूला क्या होता है बच्चा, 2 pi R H, C S A of cylinder होता है 2 पाई आर एच। इसमें जो ये 2 पाई आर है ये सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला है, तो यानी कि फॉर्मूला और बन गया हमारा सी एस ए ऑफ सिलेंडर का, circumference of base multiply by height. अब सी एस ए वन यानी कि फर्स्ट सिलेंडर का C S A C one into H one हो जाएगा। ओके, अब सी वन कितना बचा 44 और हाइट वन 155। अब अगर हम 44 मल्टीप्लाई 155 करते हैं ना तो हमें मिलता है 6820 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो C S A of first cylinder. अब C S A of second cylinder, again formula होगा सर्कमफ्रेंस इंटू हाइट। इधर सर्कमफ्रेंस सी टू लेंगे और हाइट एच टू। अब सी टू कितना बचा 154 मल्टीप्लाई बाय एच टू 45, और अगर हम 154 इंटू 45 करते हैं ना वी गेट 6930 स्क्वायर सेंटीमीटर। अब डिफरेंस ऑफ सी एस ए क्या होगा जो हमने फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा है, वो होगा बच्चा 6930 माइनस 6820, यानी कि दोनों के सी एस ए को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। और जब हम 6930 में से 6820 माइनस करते हैं तो हमें मिलेगा 110 square centimetre. So difference in curve surface area of two cylinder is 110 square centimetre. तो इसके साथ हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब बच्चा इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट हम करते हैं। सेकंड पार्ट में हमें क्या फाइंड करना है, ratio of the volumes of two cylinder. So ratio of volume is equal to क्या होगा, V one upon V two, यानी कि volume of first cylinder upon volume of second cylinder. अब सिलेंडर की जो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है ना बच्चा, वो रहता है पाई आर स्क्वायर एच। ओके, अब वॉल्यूम 1 रहेगी हमारी pi R one square H one, और सेकंड सिलेंडर की होगी pi R two square H two, क्योंकि दोनों का रेडियस और हाइट अलग-अलग है, दोनों सिलेंडर के रेडियस भी अलग है, दोनों की हाइट भी अलग है, तो इसलिए हमने आर वन एच वन और आर टू एच टू लिया है रेडियस और हाइट को। अब देखो बच्चा इसमें पाई और पाई हमारा कट हो जाएगा। अब हमारे पास एच वन तो है 155 और एच टू भी है 45, लेकिन आर वन और आर टू नहीं है, तो हमें आर वन और आर टू पहले फाइंड करने होंगे। वो कैसे फाइंड करेंगे, यूजिंग सर्कमफ्रेंस, ठीक है। तो सर्कमफ्रेंस यानी कि सी वन फोर्टी फोर है फर्स्ट सिलेंडर का, तो सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला टू पाई आर वन होता है इज इक्वल टू 44।
यानी कि two into pi twenty two by seven, R one हमें निकालना है is equal to forty four. So R one क्या होगा बच्चा, फोर्टी फोर, इधर ये डिवाइड बाय सेवन में है तो यहाँ के मल्टीप्लाई बाय सेवन हो जाएगा, अपॉन में इधर two into twenty two into R one है तो टू इंटू ट्वेंटी टू हमारा डिवाइजर में चला जाएगा। अब देखो बच्चा फोर्टी फोर को टू से डिवाइड करते हैं तो ट्वेंटी टू आता है। अब ट्वेंटी टू को ट्वेंटी टू से कट कर देंगे तो ऊपर नीचे वन हो जाएगा। अब रेडियस हमारा आर वन सेवन हो गया, तो सेवन सेंटीमीटर फर्स्ट सिलेंडर का रेडियस आ गया। अब सेकंड सिलेंडर का रेडियस कैसे निकालेंगे, उसके लिए सर्कमफ्रेंस सेकंड यूज करेंगे। C two is equal to one fifty four. Again formula two pi R, लेकिन इधर रेडियस आर टू हो जाएगा is equal to one fifty four. अब two into twenty two by seven into R two is equal to one fifty four. Okay, और अब आर टू की वैल्यू क्या होगी, वन फिफ्टी फोर, ये डिवाइड बाय सेवन है इधर एल एच एस में, तो आर एच एस में आके मल्टीप्लाई बाय सेवन, अपॉन में ये two into twenty two R two के साथ मल्टीप्लाई है तो इधर आके डिवाइजर में चले जाएंगे। अब देखो बच्चा वन फिफ्टी फोर को टू से कट करेंगे, इधर सेवेंटी सेवन आएगा। अब सेवेंटी सेवन और ट्वेंटी टू दोनों इलेवन से जाते हैं, सेवेंटी सेवन को इलेवन से करेंगे तो हमारे पास सेवन बचेगा और ट्वेंटी टू को इलेवन से करेंगे तो टू। अब हमारे पास क्या क्या बचा है, न्यूमरेटर में सेवन इंटू सेवन, तो हम लिखेंगे R two is equal to seven into seven numerator में, और डिनोमिनेटर में टू बचा है, अपॉन में टू। अब seven into seven forty nine upon two, तो हमारा आर टू हो जाएगा forty nine upon two centimetre. अब दोनों के रेडियस हमें पता चल गए बच्चा, आर वन और आर टू। अब ये हम इसमें वैल्यू डाल देते हैं रेशियो निकालने के लिए, आर वन और आर टू और एच वन और एच टू की। अब आर वन कितना है बच्चा, सेवन, क्योंकि स्क्वायर है तो सेवन इंटू सेवन, और height of the first cylinder one fifty five, ये भी हमने लिख दी। अपॉन में आर टू का स्क्वायर है, आर टू कितना निकला बच्चा हमारा, फोर्टी नाइन अपॉन टू, तो फोर्टी नाइन अपॉन टू दो बार आ जाएगा क्योंकि आर टू स्क्वायर है, इंटू हाइट, हाइट कितनी है सेकंड सिलेंडर की, एच टू फोर्टी फाइव। अब बच्चा नेक्स्ट स्टेप होगा seven into seven into one fifty five का हम एज इट इज लिख लेंगे, और नीचे वाले जो फ्रैक्शन है ना उनका रेसिप्रोकल कर लेंगे, यानी कि फोर्टी नाइन अपॉन टू को two upon forty nine, again ये वाले फोर्टी नाइन अपॉन टू को भी टू अपॉन फोर्टी नाइन, अब इधर फोर्टी फाइव अपॉन वन है तो उसको वन अपॉन फोर्टी फाइव। अब फोर्टी नाइन और सेवन, सेवन से कट होते हैं, seven one the seven, seven seven the forty nine, again इधर वन इधर सेवन। अब वन फिफ्टी फाइव और फोर्टी फाइव दोनों बेटा फाइव से डिवाइड हो जाते हैं। अब वन फिफ्टी फाइव को अगर हम फाइव से डिवाइड करते हैं तो थर्टी वन आता है, और फोर्टी फाइव को फाइव से करेंगे तो नाइन। तो अब बच्चा क्या आंसर होगा, देखो थर्टी वन एक ये आया और इंटू टू इंटू टू दो बार टू हो गए, अपॉन में seven into seven into nine, okay is equal to, अब देखो thirty one into two into two one twenty four होगा, अपॉन में seven into seven forty nine, forty nine into nine four four one. So हमारा रेशियो ऑफ वॉल्यूम हो गया one twenty four ratio four four one, और इसके साथ हमने Question no 34 कंप्लीट कर लिया है।